बाबा दीप सिंग जीदा जनम जनवरी 1682 इसवी विच माता जियोनी जीदी कुखों पिंड पहुविंड जिला अम्रित्सर विखे पाई पगता संदू जीदे कार होया। माता पिता ने आप जीदा ना दीपा रख्या। 1689 इसवी दी विसाखी वाले दिन सिरीगुरु गोबिन सिंग पाच्छा जी द्वारा कीती खालसा पांत दी सिर्जना दी गल पिंड पिंड फैल गई। जिस सदका अगली विसाखी पाव 1727 इसवी वाली विसाखी ते अनंदपुर साहे विखे पंजाब दे पिंडा विच्चों पारी गिंदती विच्छर दालू खंडे बाटे दी पाहुल लैन पुझे। ओस वेले बाबा दीप सिंग जी जिनादाना दीपा सी दी उमर 18 वर्यादी सी ते आप वी आपने माता पिता जी नाल गुरु दर्शना लई आए ते गुरु जी पासों अम्रिद दी दात प्रापत करके दीपे तों दीप सिंग बन गए। अज सारा सिक जगत आप जी नू बाबा दीप सिंग जी दे नानाल जानदा है। अखरा दा ज्यान हासल कीता ते थोड़े दिना विच ही आप जी दी लिखाई मोतियां वर्गी हो गई। एस दो बाद आप जी ने ब्रिज, संस्कृत, फार्सी आते अर्बी पाशावां दी सिख्यावी प्रापत कीती। फेर आप जी ने सिख विद्वान पाई मने सिंग जी पासों बाणी दा ज्यान हासल कीता ते बाणी कंठ करन लगे। बाबा जी छेती ही कोड सवारी आते शस्तर विद्या विच वी निपुन हो गए। कुझ ही समय विच बाबा दीब सिंग जी स्याने विद्वान ते सूर्बीर सैनिक बन गए ते दशमेश पिता जी दी संत सिपाही फौज विच शामल हो गए। कुझ समय मगरूं बाबा दीब सिंग जी दे माता पिता जी ने गुरु जी पास बेंती करके बाबा दीब सिंग जी नू वापस आपने कोल पिंड बुला लेया। ते जदू थोड़े चिर बाद गुरु जी दे अनन्दपुर साहिब दा किला छडडण, चारे साहिब जादेयां दे शहीद होण, परवार अते सिखा दे विचर जान दी खबर बाबा दीब सिंग जी तक पुझ जी तक गुरु जी नू पाल दे हुए ओ दमदमा साहिब सा जी ने नाल लाउंद्या हुकम कीता कि तो हड़े जिम्में पाइम मनी सिंग जी समेथ गुरु गरन साहिब जी दे उतारे दी सेवा लाउनी है। गुरु जी ने एवी हुकम कीता कि तुसी पाइम मनी सिंग जी नाल एथे ही रहे के बाणी दा प्रचार करना है ते जंगा युद्धा विच हिस्सा लेके कौम दी सेवा करनी है। गुरु जी दी आग्या मन दे होए बाबा दीब सिंग जी ने अठारवी सदी दिया विशेश जंगा विच आपना एहम योगदान पाया। एस तो बाद बाबा दीब सिंग जी ने गुरु हुकमा दी पालना कर दे होए सिरी दमदमा साहिब साबो की तलवंडी ही आपना पका टिकाना कर लिया। गुरु तामा दी सेवा दे नाल नाल आप जी ने गुरु गोबिन सिंग पाच्छा जी द्वारा त्यार करवाई दमदमी बीड देवी कई उतारे कीते अते करवाई जो सिक पांत दे तकता ते अते होर वी दूर दूर कई तरम अस्थाना ते पेजे गई। आप जी ने अर्भी पाशा विच वी सिरीगुरु ग्रन साहिव जी दी लिखन सेवा कीती। जदो जालमानू सोदन पंजाब वल आये ता बाबा दीप सिंग जी सिंगा दा एक पारी जथा लेके उना ना जार ले अते सरहंद ते सडोरा आध फते करन वे ले आप जी ने वद चड़के आपना खंडा खड़काया। 1746 इसवी विच जदो सिंगा दा खुरा खोज मिटाउन ले पंजाब दे गवर्नर यया खान दे दिवान लखपत रायने कहानू वान दे जंगल विच सिंगा नू केर ले ता ओथे वी बाबा दीप सिंग जी आपने जथे समेत हाजर सन जिसनू सिख इते हास विच छोटे क अलू कारे दे ना नल याद कीता जन्दा है एस जंग वेले टिड़ों पुखे सरीर ते जखम उत्ते सूरज दी तपश ते थले तपी होई तरती पैरी छले एस सब कश्ट सहार दे होए ते वैरी नल टाकरा कर दे होए बाबा दीप सिंग जी कुझ सिंगा सने वापस मालव पुझ गए जदो सिखां दियां बारा मिसलां बनाईयां गईयां ता बाबा दीप सिंग जी मिसल शहीदां तरना दल दे मुखी जथेदार बने एस मिसल दे सिंगां विच कई सिंग लिखारी कीर्तनिय अते विदवान वी सन सतारा सो चपंजा ईसवी विच एहमद शा अबदाली ने हिंदुस्तान ते जदो चोथा हमला कीता ते वापस आपने देश पर्तदयां ओ बेश केमती लुटदा माल लजा रहा सी उसने हजारा हिंदू ते मुसल्मान जवान इस्त्रियां नू कैद कर लिया सी सिंगा ने अबदाली पासो लगबग 22 बीबिया नू छुडवाया सिंगा तो हार खाके वापस जानदा होया अबदाली आपने पुत्तर तैमूर शानू पंजाब दा सूबेदार बना गया ते जहान खानू सैना पती अते सिंगा दा खुरा खोज मिटाउन दा ते सिखा दे शहर अम्रिच सर साहिब ते सचखंड सिरी हरमंदर साहिब जीनू ता टेरी करके पवित्तर सरोवर नू पूरन दा हुकम वी दे गया अब दाली दे हुकम दी तामील कर दिया हुयां सतारा सो सतवंजा इसवी विच तैमूर शा ते जहान खान पारी फौज लेके अम्रिच सर पुझे अम्रिच सर शहर नू लुटे आ गया, सचखंड स्री हरमंदर साहिब जी दी सोनी इमारत नू तोपा नाल टाया गया, ते पवित्तर सरोवर नू मिटी नाल पूर दिता गया बाबा गुर्बक्ष सिंग जी ने आपने ती कु साथियां समेथ जहान खान दी फौजदा डट के सामना कीता, ते सारे ही बहादर सिंगा ने शहीदी पाई जदो सचकंट सिरी दरबार साहिब अमरिच सर दी बेदबी दी खबर बाबा दीब सिंग जी पास दमदमा साहिब साबो की तलवंडी पुजजी तब बाबा जी दे तन बदन विच पामबड बल उठे उना तो आज सब सुन के रिहा ना गया, ते आप जी ने उसे वेले लगबग 76 वर्यां दी बुज़ुर्ग अवस्था विच अमरिच सर पुज के वैरी तो बदला लेंड दा फैसला कर लिया बाबा दीप सिंग जी दे हुकम ते नगर दे सारे सिंग इकठे हो गए, गुरुकर दी बेदबी दी खबर सुन के सारे सिंगा दे सीने चीरे गए, लाडी मौत नू वरन लई, शहीदा दी जंज चड़नी शुरू हो गई, शहीदी जंज विच शामल होन लई, आस पास दे पिंडा तो सिंग दमदमा साहिब इकठे हो गए, बाबा जी ने अग्ये होके खंडे नाल एक लकीर खिची ते उच्ची बोल के किहा कि केवल ओही सिंग लकीर टपके साड़े वल आवे, जिने तरम तो जानवारनी है, ते युद विच पिठ नहीं विखाउनी, सारे ही सिं लकीर टपके बाबा दीब सिंग जी दी अगवाई हेट अमरिचसर साहिब वलनू हो तुरे, एस वेले बाबा जी दे नाल पंच सो सिंगा दा जथा सी, रा विच लागले पिंडा तो होर वी सिक, लाडी मौत नू व्याउन लई शहीदा दी एस बरात विच शामल होंदे ग सिंगा दी गिंती 5000 तक हो गई। लहोर दरबार विच पुझ गईयां, जिस्तो बाद जहान खान वी हजार दी फौज लेके अमरिचसर पुझ गया, शहर दे बाहर गोहलवड पिंड दे पास जहान खान दी हजारा दी फौज नाल सिंगा दा टाकरा होया, आमों सामने कमासान दा युद होया। बाबा दीप सिंग जी आपणा अठारा सेरदा खंडा खड़कांदे, वैरिया नू सदा दी नीन सोंदे, अग्गे वधी जा रहे सन। बाबा जी शहर तो अजे हटवे ही सन के जमाल खान नाल आमों सामने हो रही हत्ती लड़ाई विच दोहा दे सिर कटे गए। बाबा जी दे पास खड़े एक सिंग ने बाबा जी नू आपणा कीता होया प्रण याद करवाया के आप जी ने ता सचकंड सिरी दर्बार साहिप पहुँच के शहीद होनदा अर्दासा सोद्या सी। सिख दी अवाज बाबा जी दे कन्नी पैंदे ही एक ऐसा करिश्मा वाप्रया के दुनिया दे इतिहास विच्चों कोई होर अजे ही मिसाल नहीं मिल दी। एस विलखन शहीदी सदका ही बाबा दीप सिंग जी अनोखे अमर शहीद कहाए। वाहिग्रुजी का खालसा वाहिग्रुजी की फते। झालसा वाहिदी कोईब यजे सब्सक्राइए।